और ये एक यूनियन टेरिटरी है, जिसका बॉर्डर चाइना के साथ लगता है। बट 1962 इंडो चाइना वॉर के समय चाइना ने लद्दाख के इस रीजन को ऑक्यूपाई कर लिया था और अब इस रीजन को चाइना अक्साई चिन कहता है। और अब ये जो नया बॉर्डर इंडिया और चाइना के बीच यहाँ पर बना, ये है एलएसी यानी लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल। अब आप ये मान सकते हैं कि एलएसी की इधर इंडियन फोर्सेज हैं और उधर चाइना की पीपल्स लिबरेशन आर्मी। और इस एलएसी के वेस्टर्न और सदर्न वेस्टर्न साइड से काराकोरम रेंज पास होती है, यानी ये पूरा का पूरा एरिया जो है ये एक पहाड़ी इलाका है और पहाड़ी एरियाज में जो ऊंचाई पर होता है उसके पास हमेशा मिलिट्री एडवांटेज होती है। ऐसी ही एक ज़बरदस्त स्ट्रेटेजिक लोकेशन इंडिया के पास भी है, जिसका नाम है दौलत बेग ओल्डी। आप मैप में देख सकते हैं कि दौलत बेग ओल्डी, जिसे हम डीबीओ भी कहते हैं, ये अक्साई चीन से मात्र 10 किलोमीटर दूर है। 1962 वॉर के बाद जब चाइना ने अक्साई चीन को ऑक्यूपाई कर लिया था तो इंडियन मिलिट्री ने दौलत बेग ओल्डी को एक मिलिट्री आउटपोस्ट की तरह तैयार किया। ये डीबीओ आउटपोस्ट सी लेवल से 16,700 फीट्स ऊपर है। इतनी हाइट पर अगर हमें हमारे जवानों को रसद पहुंचाना है या फिर मिलिट्री इक्विपमेंट्स पहुंचाने हैं तो दो ही रास्ते हैं, या तो हम सड़क से पहुंच सकते हैं या फिर एयरफोर्स की मदद से। सड़क की हालत तो बहुत ही ख़राब है। विंटर्स में जैसे तैसे इस रोड के थ्रू डीबीओ आउटपोस्ट तक पहुंचा जा सकता है, बट कम से कम दो या तीन दिन का समय लगता है। और गर्मियों में तो यहाँ पर पहुँचना संभव ही नहीं है, क्योंकि यहाँ से पास होने वाली नदी श्योक नदी, जिसे रिवर ऑफ डेथ भी कहा जाता है, सर्दियों में तो इस पर बर्फ़ जमी होती है, बट गर्मियों में जब बर्फ़ पिघलती है तो फ्लड्स आ जाती हैं, जिसकी वजह से दौलत बेग ओल्डी लैंड से पूरी तरह से डिस्कनेक्ट हो जाता है। एक बार मैप में श्योक नदी को लोकेट करते हैं। ये देखिए, ये है श्योक नदी। तो रोड पर तो रिलाई किया नहीं जा सकता, इसीलिए एयरफोर्स ने 1962 से 1964 के बीच डीबीओ पर एक एयर स्ट्रिप बनाई। इस एयर स्ट्रिप को वर्ल्ड की हाईएस्ट एयर स्ट्रिप भी कहा जाता है, बट इतने हाई एल्टीट्यूड्स पर होने की वजह से एयरक्राफ्ट लैंडिंग और टेक ऑफ से रिलेटेड बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस आ जाते हैं, जिसकी वजह से 1965 से 2008 के बीच यानी ऑलमोस्ट 43 इयर्स के लिए इस एयर स्ट्रिप को पूरी तरह से डीएक्टिवेट कर दिया गया, इसका कोई यूज़ नहीं किया गया। अब आप समझ सकते हैं कि हमारे पास इतनी ज़बरदस्त स्ट्रेटेजिक लोकेशन होने के बावजूद हम इसका कोई फ़ायदा ही नहीं उठा पा रहे चाइना के खिलाफ। ऐसे में साल 2000 में लेह से दौलत बेग ओल्डी तक के लिए एक ऑल वेदर रोड बनाने का कार्यक्रम शुरू हुआ। रोड को बनने में 20 साल लगे और अब 2020 में ये रोड बनकर तैयार है। ये रोड आप देख सकते हैं एलएसी के बिल्कुल पैरेलल चलती है। ये रोड एक ऑल वेदर रोड है, सर्दी हो या गर्मी हो कभी भी कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन इस रोड पर नहीं आ सकता। और इस रोड की टोटल लेंथ है 255 किलोमीटर्स। ये रोड दरबुक श्योक विलेज से शुरू होती है और दौलत बेग ओल्डी को कनेक्ट करती है, इसीलिए इस रोड को D S D B O road भी कहा जाता है। अब क्योंकि लेह से दरबुक श्योक विलेज तो पहले से ही कनेक्टेड था, तो इन अ वे लेह से दौलत बेग ओल्डी अब पूरी तरह से कनेक्टेड है। इस रोड के बनने से दौलत बेग ओल्डी की इंपॉर्टेंस तो अब बहुत ज़्यादा बढ़ ही गई है और इस बात से चाइना की टेंशन भी बढ़ी हुई है। और इसीलिए चाइना ने एलएसी के पास गलवान वैली में एलएसी को क्रॉस करने की कोशिश की है। इस वैली को गलवान वैली इसलिए कहा जाता है क्योंकि अक्साई चिन से ओरिजिनेट होने वाली गलवान रिवर जब काराकोरम रेंज में एंटर होती है तो उसी रीजन में है। अब बात यह है कि चाइना गलवान वैली में ही ये क्यों कर रहा है, तो इसका रीजन भी आपको D S D B O road में ही मिलता है। आप देख सकते हैं कि D S D B O road कई जगह पर श्योक रिवर से ओवरलैप कर रही है। ये वो रीजन्स हैं जहाँ पर श्योक रिवर के ऊपर से ब्रिजेस बनाए गए हैं और ऐसे ही एक ब्रिज का कंस्ट्रक्शन अभी रिसेंटली गलवान वैली के पास चल रहा था और इस ब्रिज की जो लोकेशन है वो गलवान वैली के बहुत पास है। ये एक्चुअली उस रीजन के बहुत पास है जहाँ पर गलवान रिवर और श्योक रिवर मिलती हैं। तो आप समझ सकते हैं कि चाइना एक्चुअली इस रोड के कंस्ट्रक्शन को ऑब्स्ट्रक्ट करना चाहता है और आप और आपको ये पता होना चाहिए कि आज की डेट में यहाँ ये इंडो चाइना फेस ऑफ जो चल रहा है यानी गलवान वैली में, वो जगह इस रोड से ज़्यादा दूर नहीं है। कहने का मतलब कि इस रोड।